हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है ecological succession. ये msc first semester subject ecology and environmental physiology का टॉपिक है, ठीक है। तो साइनॉप्सिस से हम लोग स्टार्ट करेंगे। साइनॉप्सिस में है introduction, definition, various stages of succession, types of plant succession, cases of succession, conclusion, reference. Introduction देखेंगे। Ecological succession is the process of change in the species structure of an ecological community over time. विकास की सक्सेसिव प्रोसेस है। समय के अनुसार इसमें उपस्थित प्रजातियों की संरचना एवं सामुदायिक प्रक्रिया में चेंजेस होता है। चूँकि यह क्रिया डायरेक्शनल होती है, अतः इसकी प्रिडिक्शन की जा सकती है। सक्सेशन की फोर स्टेजेस हैं। पहला है colonisation, primary succession, climate forest और secondary succession. Succession के थ्री केसेस कारण हैं physiographic process, climate process, biotic factor. इसके प्लेस के बेस्ड में दो मुख्यतः टाइप पाए जाते हैं, हाइड्रोसियर एंड जेरोसियर, तथा ओरिजिन एंड डेवलपमेंट के बेस में टू टाइप के पाए जाते हैं, primary succession and secondary succession. Definition देखते हैं। इन्वायरमेंट में चेंज के कारण पहले के इन्वायरमेंट के प्रेजेंट एनिमल के स्थान पर न्यू ऑर्गेनिज्म का स्थापित होना ecological succession कहलाता है। थर्ड पॉइंट देखेंगे, वेरियस स्टेज ऑफ सक्सेशन। इसके फोर स्टेजेस हैं, colonisation, primary succession, climate forest और secondary succession. तो पहला देखेंगे हम लोग कॉलोनाइजेशन। किसी भी नग्न स्पेस पर प्लांट के ओरिजिन से लेकर उनके संख्या में वृद्धि तक कॉलोनाइजेशन में आते हैं। इसके निम्न स्टेजेस हैं। इसमें पहला है माइग्रेशन। यह स्टेज में प्लांट के सीड से spores, propagules and other plant एक प्लेस से पहुंचते हैं। फिर है एक्सिस। किसी भी बंजर या नग्न प्लेस में प्राइमरी प्लांट के स्टैब्यूलेशन होने की प्रोसेस को एक्सिस कहते हैं। इसी प्रोसेस के थ्रू किसी नग्न प्लेस में प्लांट डेवलपमेंट होते हैं। फिर है एग्रीगेशन। एक्सिस के पश्चात प्लांट में, स्पेलिंग मिस्टेक आप लोग सुधार लीजिएगा। एक्सिस के बेसिस, एक्सिस के पश्चात प्लांट में पुष्पन, फल निर्माण एवं सीड का उत्पादन होता है। ये सीड फिर से उस प्लेस पर अंकुरण करते हुए प्लांट की संख्या में वृद्धि करते हैं। फिर है कंपटीशन। एग्रीगेशन के कारण उस प्लेस पर प्लांट अपनी संख्या में वृद्धि करता है तथा उनके बीच कंपटीशन ओरिजिन होता है। फिर है रिएक्शन। यह सक्सेशन का बायोटिक केस होता है जिसके फलस्वरूप अपने वृद्धि के लिए रॉ मटेरियल प्राप्त करता है तथा उसके बाद अपने उपापचयी क्रिया कंटिन्यूअसली कर वेस्ट पदार्थ को उत्सर्जित करता है। फिर है प्राइमरी सक्सेशन।
कॉलोनाइजेशन के बाद इसमें प्राइमरी सक्सेशन होता है, जिसके पश्चात ऑर्गेनिज्म में निम्न चेंजेस आते हैं। पहला है सॉइल फॉर्मेशन। उस प्लेस पर उपस्थित फर्स्ट प्लांट के कुछ समय पश्चात डेथ हो जाती है तथा प्लांट बॉडी के सड़ने से ह्यूमस का फॉर्मेशन होता है। जितने जो जो प्लांट होते हैं वो सड़ जाते हैं और उस सड़े हुए जो पदार्थ होता है, जो सड़ सड़ जाता है, उसी से फिर ह्यूमस का फॉर्मेशन होता है, जिसके कारण प्लांट के ग्रोथ के लिए सॉइल बनती है। वहाँ पर ग्रोथ करने वाले प्लांट के लिए ह्यूमस मिल जाता है। फिर है रेट ऑफ सक्सेशन। चूँकि फर्स्ट लैंड में प्लांट के लिए परफेक्ट प्लेस नहीं होता है, अतः उस प्लेस पर प्लांट की संख्या नहीं है, धीरे धीरे प्लांट की संख्या बढ़ती जाती है। फिर है divergence in the later stage of succession. जब परफेक्ट संख्या में उस लैंड में प्लांट पाए जाते हैं तो बाद में वाटर की मात्रा, मृदा की, मृदा का गठन, वाटर लेवल, जलवायु दशाएँ चेंज होती है, जिससे प्लांट की संख्या में विभिन्नता आती है। फिर है क्लाइमेट फॉरेस्ट। यह सक्सेशन की लास्ट स्टेज है, जिसमें रिजल्ट में उस प्लेस पर एक क्लाइमेट स्टेबल होता है तथा जलवायु दशाएँ भी स्टेबल हो जाती है तथा उस प्लेस पर अन्य चेंजेस इम्पॉसिबल है। फिर है secondary succession. जब किसी कारणवश किसी प्लेस के फॉरेस्ट या पादप नष्ट हो जाते हैं तथा वहाँ पर पुनः सक्सेशन होता है, जिसे secondary succession कहते हैं। टाइप ऑफ प्लांट सक्सेशन निम्न टाइप के होते हैं। On the basis of origin and development primary succession. Biotic community का सक्सेशन ऐसे प्लेस में होता है जहाँ पहले से बायोटिक कम्युनिटी नहीं पाई जाती हो, तो उसे प्राइमरी सक्सेशन कहते हैं। secondary succession, जब किसी कारणवश किसी प्लेस की कम्युनिटी नष्ट हो जाती है, उसके बाद वहाँ नए प्लांट का इवोल्यूशन होता है, तो इसे secondary succession कहते हैं। फिर ऑटोजेनिक सक्सेशन। जब किसी प्लेस पर सक्सेशन स्टार्ट हो जाता है तो वहाँ पर प्रेजेंट कम्युनिटी इन्वायरमेंट चेंज कर, जिससे वे कम्युनिटी न्यू कम्युनिटी द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। फिर है एलोजेनिक सक्सेशन। कभी कभी प्लेस में प्रेजेंट कम्युनिटी में सब्सटीट्यूशन उस प्लेस के ऑर्गेनिज्म के बजाय अदर एक्सटर्नल कंडीशन के कारण होता है, जिसे एलोजेनिक सक्सेशन कहते हैं। फिर है इंड्यूस्ड सक्सेशन। ऐसा सक्सेशन ह्यूमन की इयरिंग्स के सिमिलर डेवलप किया जाता है। फिर सेकेंड देखेंगे on the basis of place. Place के बेस पर देखेंगे तो टू टाइप के होते हैं, हाइड्रोसियर और जेरोसियर। तो हाइड्रोसियर देखते हैं। सक्सेशन जो कि वाटर बॉडीज जैसे पोन्ड्स लाइक एक्सेट्रा से प्रारंभ होता है, उसे हाइड्रोसियर कहते हैं। यह विभिन्न स्टेजेस से कंप्लीट होता है और इसके स्टेजेस देखते हैं। फाइटोप्लैंक्टन स्टेज, इसे पाइनियर स्टेज भी कहते हैं। यह स्टेज प्लानर कम्युनिटी के रूप में होता है। इसमें कुछ blue, blue green algae and green algae, diatom and bacteria etcetera present होते हैं। यह पॉन्ड के मिड प्लेस में सबसे पहले कैटेगराइज हैं। फिर सेकेंड देखते हैं सब मर्जे सबमर्ज्ड स्टेज। वृद्धि कर रहे फाइटोप्लैंक्टन की डेथ एंड आसपास के रेन से लाई गई सॉइल के कारण पॉन्ड्स की गहराई कम होती है तथा इस बने कीचड़ में rooted submerged hydra, Vallisneria, Utricularia, Elodea, Potamogeton etcetera development करते हैं। यहाँ पे डायग्राम है ecological succession का, हाइड्रोसियर सक्सेशन का, सॉरी। यहाँ पे ड्राई जो ड्राई, ड्राई एरिया है वहाँ पे किस टाइप के प्लांट्स पाए जाते हैं, वाटर में किस टाइप के प्लांट्स पाए जाते हैं, ये सभी स्टेजेस के प्लांट का यहाँ पे डायग्राम बनाया गया है। तो आप लोग डायग्राम स्किप मत कीजिएगा, डायग्राम के बेस पे कुछ ज़्यादा नंबर मिलते हैं इसलिए। रूटेड फ्लोटिंग स्टेज, रिजर्वियर की डेप्थ शैलो होने पर प्लांट डेवलपमेंट करने लगते हैं जिसमें राइजोम प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा फ्लैटिंग प्लांट होते हैं जैसे Nelumbo, Nymphaea, Trapa etcetera growth करते हैं। रीड स्वैम्प स्टेज, इस स्टेज को एम्फीबियन स्टेज भी कहते हैं। इस स्टेज में पानी की गहराई के दो से चार फीट तक रह जाती है। इनमें ऐसे प्लांट डेवलपमेंट करने लगते हैं जिनके एसिलेटरी ऑर्गन भाग वाटर के ऊपर हवा में रहते हैं। जस्ट लाइक जो कमल का पौधा होता है ना, उसका जड़ पानी में रहता है और जो ऊपरी जो उसका भाग है पत्ती और फूल वो पानी के ऊपर होता है, वैसे ही ये है, ठीक है। फिर है सेज्ड मीडो स्टेज। उपयुक्त स्टेज के बाद लगभग शुष्क भूमि का फॉर्मेशन होती है जिस पर झाड़ियाँ आदि ग्रोथ करने लगती है। जो सेज्ड मीडो स्टेज होता है उसमें जो झाड़ियाँ होती है वो उगे होते हैं। फिर है फॉरेस्ट स्टेज। यह क्लाइमेक्स स्टेज है जिससे बड़े वृक्ष भी आते हैं जैसे एल्मस, एसर और एरियर लॉक्स एक्सेट्रा। फिर है जीरो शेयर सक्सेशन। ऐसा सक्सेशन जो शुष्क क्षेत्र में होता है उस प्रकार के सक्सेशन को जीरो शेयर सक्सेशन कहते हैं। इसके वेरियस स्टेज हैं। पहला देखेंगे क्रस्टोज लाइकन स्टेज। इस स्टेज में केवल क्रस्टोज लाइकेन ही डेवलपमेंट करते हैं because इसके अलावा अन्य कोई भी प्लांट यहाँ डेवलप नहीं करते। लाइकेन में वाटर की अत्यधिक कमी को सहन करने की क्षमता होती है। Foliage lichen stage, crustose lichen के द्वारा रॉक्स में लाए गए चेंजेस के कारण इन पर ह्यूमस युक्त सॉइल में डर्मेटोकॉर्पॉन, परमेलिया, यूम्ब्लिकेरिया, यूडोनिया जैसे फिलोज लाइकेन का ओरिजिन होता है। यहाँ पे लाइकेन का डायग्राम दिया गया है, श्रब ट्री सब दिया गया है, जीरो ईयर सक्सेशन का एक डायग्राम है, तो आप लोग डायग्राम बना लीजिएगा। फिर है मोस स्टेज। रॉक बेड पर सॉइल के संचय के कारण जीरोफाइटिक मॉस के डेवलपमेंट के लिए उपयुक्त परिस्थितियाँ निर्मित होती है। यहाँ पर ग्रीमिया, पॉलीक्राइकोम एवं टर्ट्यूला जैसे मॉस प्लांट का डेवलपमेंट होता है। फिर है हर्बेसियस स्टेज। मॉसेस के अत्यधिक वृद्धि के कारण रॉक में मिट्टी का फॉर्मेशन होता है, जिससे शाकीय plant P Festuca, Aristida etcetera origin होता है। फिर है श्रब स्टेज। उपयुक्त स्टेज के आने के पश्चात काफ़ी अर्थात मिट्टी का संकलन होता है, जिससे कि श्रब प्रकार के पौधे जैसे रस फाइटोकार्पस से डेवलपमेंट होता है। फिर है क्लाइमेट स्टेज। यह क्लाइमेट स्टेज है जिससे फॉरेस्ट पूर्ण रूप से विकसित होता है। फिर देखते हैं on the basis of nutrition. Nutrition के बेस पे देखेंगे इसमें ऑटोट्रॉपिक। इस प्रकार का सक्सेशन उस प्लेस पर पाया जाता है जहां इनऑर्गेनिक सब्सटेंस की मात्रा अधिक होती है। इसका एग्जाम्पल है ग्रीन प्लांट के प्रेजेंट में सक्सेशन। फिर है हेट्रोट्रॉपिक। इस प्रकार का सक्सेशन ऑर्गेनिक सब्सटेंस की अधिकता वाले क्षेत्र में पाई जाती है जहां एनर्जी का ह्रास होता है। इस प्लेस पर bacteria, fungi, actinomycetes and animal की अधिकता होती है। एग्जाम्पल है बैक्टीरिया और फंजाई। फिर है केसेस ऑफ सक्सेशन। पहला है फिजियोग्राफिक प्रोसेस। इसमें पहला है सॉइल इरोशन। सॉइल इरोशन की वजह से सेकेंडरी नेक्ड एरिया उत्पन्न हो जाता है जहां प्लांट सक्सेशन पुनः स्टार्ट हो जाता है। फिर है डिपोजिशन। यह गुरुत्व, वायु, जल, ज्वालामुखी, प्रिसिपिटेशन के कारण होता है। फिर है मेराइन, ओशियन इमरजेंस, नग्न भूमि सतह होते हैं इसमें। फिर है क्लाइमेट प्रोसेस। क्लाइमेट प्रोसेस में विंड, ड्रॉट और स्नोफॉल, स्नोफॉल और लाइटनिंग ये सब आएगा। देखते हैं विंड। विंड के फास्ट फ्लो के कारण प्लांट नष्ट हो गए। ड्रॉट, अत्यधिक ड्रॉट के कारण सेकेंड नेक्ड एरिया की ओरिजिन हुई। फिर है स्नोफॉल, अधिक स्नोफॉल की वजह से वनस्पतियां नष्ट हो जाती हैं। फिर है लाइट लाइटनिंग, इसके कारण फॉरेस्ट में फायर लग जाती है एंड प्रेजेंट प्लांट नष्ट हो गए। फिर है बायोटिक फैक्टर, ह्यूमन के अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए फॉरेस्ट को नष्ट कर देते हैं। फिर है एनिमल, ये ट्री एंड प्लांट को चर कर नष्ट कर देते हैं। फिर बैक्टीरिया, फंजाई, एल्गी, इंसेक्ट पौधे में रोग उत्पन्न कर उन्हें नष्ट कर देते हैं। उसके बाद है कंक्लूजन।
Ecological succession growth की सक्सेशन की प्रोसेस है। टाइम के अकॉर्डिंग इसमें प्रेजेंट स्पीसीज की स्ट्रक्चर एंड सामुदायिक प्रक्रियाओं में चेंज होते हैं। इन्वायरमेंट स्टेज होने के कारण पहले के प्रेजेंट एनिमल के स्थान पर न्यू ऑर्गेनिज्म आ जाते हैं। सक्सेशन की प्रोसेस वेरियस स्टेज में होती है, जो है colonisation, primary succession, climate, forest, biotic factor, secondary succession. Succession के थ्री रीजन होते हैं, फिजियोग्राफिक प्रोसेस, क्लाइमेट प्रोसेस और बायोटिक फैक्टर। रेफरेंस देखते हैं, ecology by P V N Fumero और by P D Sharma by net. क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहा है तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। बाई पी डी शर्मा लिख लीजिएगा और बाई नेट लीजिएगा, लिख लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट भी कर देना और शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। और आपको और कौन से टॉपिक पे नोट्स चाहिए कमेंट में आप बता सकते हो। Thank you for watching.